जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC MTS एंड हवलदार 2023 की भर्ती के बारे में और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी कट ऑफ के बारे में और आपके सेफ स्कोर के बारे में। आप सभी को पता है कि इसकी आंसर की जारी हो चुकी है और इसके बाद आप सभी को यह भी क्लियर हो चुका होगा कि कितने आपके नंबर आ रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको खुश नहीं करने वाला हूं, बट आपको रियलिटी जरूर बताने वाला हूं कि कितनी आपकी कट ऑफ जा सकती है। जो भी फैक्ट है उन सभी फैक्ट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके बाद आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपका सिलेक्शन SSC MTS में हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें, क्योंकि देखिए आधी अधूरी जानकारी के साथ कभी भी आपको कोई चीज समझ में नहीं आएगी। तो पूरी चीजों को आप एक बार देख लें, उसके बाद जो भी कंक्लूजन निकलेगा वो आपके सामने रहेगा। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि जो आपकी कट ऑफ तैयार होती है वो कट ऑफ कैसे तैयार होती है। आप सभी को पता है कि दो सेशन में यहाँ पे आपका पेपर डिवाइड होता है, सेशन वन एंड सेशन टू। आपका जो सेशन वन होता है इसमें न्यूमेरिकल एंड मैथमेटिकल एबिलिटी के ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, जिसके लिए हर एक क्वेश्चन के लिए तीन नंबर आपको दिए जाते हैं, यानी साठ नंबर का आपका ये वाला सेक्शन हो गया। इसके अलावा reasoning and ability and problem solving के आपके बीस क्वेश्चन होते हैं, जिसके लिए हर एक के लिए तीन नंबर यानी साठ क्वेश्चन दिए जाते हैं। यानी जो सेशन वन होता है वो आपका वन ट्वेंटी मार्क्स का यहाँ पे सेशन वन होता है। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। पैंतालीस मिनट का ये आपका टाइम यहाँ पे दिया जाता है और इसका जो केवल मेन पर्पज है आपके सेशन टू के लिए क्वालिफाई करना है, क्योंकि यहाँ पे इसमें आपकी मेरिट नहीं बनेगी, इससे आपका कोई मेन मेरिट पर कोई लेना देना नहीं है। ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है। क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए थर्टी परसेंट, बाकी का ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट और ऑल अदर कैटेगरी के लिए ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे मार्क्स आपको लेके आने होते हैं। हालांकि इसका भी एक अपना रोल है सेशन वन का, जैसे कि मान लो लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट होता है तो उसमें इस क्राइटेरिया को फॉलो करके लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट को देखा जाता है, जिसके ज्यादा मार्क्स होते हैं उसे सेलेक्ट किया जाता है। तो इसमें भी जितने ज्यादा नंबर होंगे उतना ज्यादा बढ़िया है। तो सेशन वन से आपकी मेरिट नहीं बनती है, ये आपको क्लियर हो गया। फिर आपका आता है सेशन टू। ये जो सेशन टू होता है वो आपका होता है वन फिफ्टी मार्क्स का, जिसमें टोटल आपके जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं फिफ्टी। दो आपके सब्जेक्ट होते हैं, पहला सब्जेक्ट है जनरल अवेयरनेस, नंबर सेकंड है English language and comprehension. Total अगर हम यहाँ पे बात करें तो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन हर एक सब्जेक्ट में आपको पूछे जाते हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए तीन नंबर आपको दिए जाते हैं, यानी कि जनरल अवेयरनेस सेवेंटी फाइव और यहाँ पे आपका इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन आपका सेवेंटी फाइव। टोटल मिला के वन फिफ्टी मार्क्स का आपका सेशन टू हो जाता है, यानी कि जो आपकी मेरिट बनेगी वो एक सौ पचास नंबर में से ही आपकी मेरिट बनेगी। तो मेरिट का आपको याद हो गया होगा कि मेरिट कहां से बनेगी। साथ ही में जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था सेशन वन में आपकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, लेकिन सेशन टू में आपकी वन बाय थर्ड की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है। यानी कि अगर आप एक प्रश्न का गलत उत्तर देते हैं तो उसके लिए एक अंक आपका काट लिया जाएगा। वन बाय थर्ड की नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे आपको क्लियर हो गई। साथ ही में मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया कि सेशन वन में आपके मिनिमम मार्क्स इतने होने चाहिए। इसी के बाद आपका सेशन टू चेक होगा। अगर आप इतने मिनिमम मार्क्स नहीं लेके आते हैं सेशन टू में आप कितने भी अच्छे नंबर लेके आ जाएँ, आपका सेशन टू यहाँ पे चेक नहीं किया जाएगा। तो ये तो हो गई आपकी मेरिट की बात कि यहाँ पे आपकी जो मेरिट है वो कैसे बनती है, आपको ये सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो गई। इसके अलावा आप सभी को पता है कि 2022 वाली जो भर्ती है इसका हवलदार के लिए रिजल्ट आ चुका है, लेकिन एमटीएस के आपका रिजल्ट नहीं आया है। तो उम्मीद ये है कि 2023 वाली भर्ती में भी आपको इस तरीके से देखने के लिए मिल सकता है कि पहले आपकी हवलदार की यहाँ पे कट ऑफ लगाई जाए, सॉरी हवलदार की यहाँ पे कट ऑफ लगाई जाए और हवलदार के बाद फिर आपकी एमटीएस की कट ऑफ लगाई जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पे 2023 में भी आपको ये सेम चीजें देखने के लिए मिल सकती हैं। तो ये भी आपको दिमाग में याद रखना है। बाकी का हवलदार की कट ऑफ की कहानी आप सभी को पता है कि 150 में से एक सौ चौवन तक आपकी कट ऑफ गई है। अब आप समझ सकते हैं कि कट ऑफ कितनी हाई गई है। अब आगे बढ़ते हैं और चीजें कुछ क्लियर करते हैं। तो क्लियर करें यहाँ पे 2023 की नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में बात करें तो टोटल यहाँ पे जो वैकेंसी है पंद्रह सौ अट्ठावन आपकी वैकेंसी है, पंद्रह सौ अट्ठावन ये नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी बहुत ही कम है, वो भी आप सभी को क्लियर है। अब इसके अलावा आगे बढ़ते हैं तो आगे अगर हम यहाँ पे बात करें आपकी कट ऑफ के बारे में तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे एक और चीज देखने के लिए मिल रही है कि यहाँ पे 2022 एंड 2023 यहाँ पे इन दोनों चीजों को कंपैरिजन कर रहे हैं, जबकि इन दोनों का कोई कंपैरिजन है ही नहीं। 2022 और 2023 वाली भर्ती का कोई कंपैरिजन नहीं है। पहली बात तो ये कि अब तक एमटीएस का रिजल्ट आया नहीं है, केवल हवलदार का आया है। हवलदार की कहानी जस्ट अभी मैंने आपको बता दी। बाकी का 2022 की बात करें तो 2022 में 12,523 आपकी वैकेंसी है और यहाँ पे 2023 में कुल आपकी पंद्रह सौ अट्ठावन वैकेंसी है, यानी कि लगभग सीधा सीधा अगर हम माने तो लगभग यहाँ पे 11,000 वैकेंसी का डिफरेंस है। तो इन दोनों में बहुत बड़ा वेरिएशन है जिसे कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा सकता और इन दोनों को आपस में कंपैरिजन भी नहीं किया जा सकता। नंबर ऑफ वैकेंसी भाई एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसपे आपकी कट ऑफ डिपेंड करती है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पे कितनी वैकेंसी का डिफरेंस है, इसलिए मैं 2022 और 2023 की कोई भी तुलना यहाँ पे नहीं करने वाला हूं, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसके आगे अगर यहाँ पे बढ़े तो यहाँ पे फिर आ जाते हैं कट ऑफ की तरफ के जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और एसटी की यहाँ पे आपकी कट ऑफ कितनी रह सकती है। अगर देखो मैं बात करूं तो देखो हवलदार की कट ऑफ आपने 2022 वाली देख ली कि कितनी हाई गई है। अभी आपकी एमटीएस का जैसे ही इनका जो हवलदार वाला पीएसटी फिजिकल वगैरह जो होना है वो कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद एमटीएस की कट ऑफ भी आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा, क्योंकि 2023 से पहले 2022 वाला जो एमटीएस का रिजल्ट है वो डिक्लेयर होगा। उसके बाद आपको खुद यकीन हो जाएगा कि उसकी कट ऑफ कितनी जा रही है, तो उससे आपको एक एग्जैक्ट आइडिया मिल जाएगा। अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखो, अगर आप 2022 वाली भर्ती में भी जाएंगे तो लगभग मुझे लगता है कि उसमें भी अगर हम बात करें तो 115 से नीचे तो उसमें भी कट ऑफ नहीं जाने वाली, चाहे कोई कितना भी कहे। हालांकि ये जो कट ऑफ होती है वो स्टेट वाइज जाती है, तो यहाँ पे स्टेट टू स्टेट भी वेरी करेगा, किसी स्टेट में कम जाती है, किसी स्टेट में ज्यादा जाती है। दूसरी बात, अब मैं जो आपको कट ऑफ बताने वाला हूं वो विद नॉर्मलाइजेशन में आपको कट ऑफ बताने वाला हूं। आप इसे बिना नॉर्मलाइजेशन के ना लें। जो मैं आपको बताने वाला हूं वो नॉर्मलाइजेशन के साथ बताने वाला हूं, रो मार्क्स के अकॉर्डिंग नहीं बता रहा हूं। अब यहाँ पे हम ये देखें कि यहाँ पे जनरल की कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो 150 आउट ऑफ 150 मार्क्स मैं आपको बता रहा हूं कि 150 में से कितने आपके नंबर होने चाहिए। अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो लगभग आप ये मानिए कि 118 से लेके लगभग 124 नंबर तक आपके कम से कम नंबर इतने होने चाहिए। तो 2023 वाली भर्ती में अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो कम से कम आपके 118 से 124 नंबर तक होने चाहिए। अप्रोक्स मैं आपको बता रहा हूं, प्लस माइनस थ्री नंबर भी यहाँ पे हो सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है नंबर ऑफ वैकेंसी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे इंक्रीज हो जाती है तो फिर बहुत अच्छी बात है। अगर आपकी नंबर ऑफ वैकेंसी इंक्रीज नहीं होती है तो आपको लगभग कम से कम इतनी कट ऑफ देखने के लिए मिलेगी। बाकी का ये नॉर्मलाइजेशन के साथ मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूं। रो मार्क्स की बात करें तो रो मार्क्स के लिए यहाँ पे अगर हम माने कि कितने नंबर आपको अधिकतम नॉर्मलाइजेशन में मिल सकते हैं, उससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि अभी एट प्रेजेंट टाइम आपके रो मार्क्स कितने आ रहे हैं, उसमें जो मैं आपको नॉर्मलाइजेशन बता रहा हूं वो आप जोड़ सकते हैं। हालांकि शिफ्ट टू शिफ्ट वेरी करेगा, किसी शिफ्ट में ज्यादा भी हो सकता है, किसी में कम भी हो सकता है, लेकिन हाईएस्ट यहाँ पे कितना आपको नॉर्मलाइजेशन मिल सकता है अगर उसकी बात करूं तो लगभग आप ये मानिएगा कि 18 से 20 नंबर तक आपको यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन में मिल सकते हैं। अभी बहुत सारे लोगों को ये चीज डाइजेस्ट नहीं होगी, लेकिन समय के साथ आपको आराम से डाइजेस्ट हो जाएगी। और डाइजेस्ट नहीं हो रही है तो 2022 वाली भर्ती की हवलदार की एक बार कट ऑफ देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि वहां पे भी भाई अगर कोई एक सौ चौवन नंबर लेके आ रहा है 150 में से, तो सीधी सी बात है कि वहां पे पूरी मेहरबानी नॉर्मलाइजेशन की रही है, जिस वजह से एक सौ चौवन तक वहां पे कट ऑफ चली गई है। तो ये तो बात हो गई यहाँ पे कि आपके नॉर्मलाइजेशन में इतने नंबर तक बढ़ सकते हैं। अब मैं आपको जैसे कट ऑफ यहाँ पे 118, 124 आपको बता रहा हूं, तो आप यहाँ पे रो मार्क्स जैसे 100 आपके आ रहे हैं, तो आप उम्मीद कर सकते हैं कि 18 नंबर अगर आपकी टफेस्ट शिफ्ट है तो 118 नंबर तक आपके हो सकते हैं, तो आपका जनरल कैटेगरी में सिलेक्शन हो सकता है। बाकी का अगर हम बात करें कि यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए कितने चाहिए, तो 115 से लेके लगभग 120 के आसपास आपके नंबर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में होने चाहिए। बाकी का ओबीसी कैटेगरी में अगर हम बात करें तो लगभग 119 से लेके 122 नंबर तक आपके यहाँ पे भी रहेगी, क्योंकि हो सकता है ओबीसी की थोड़ी बहुत ऊपर नीचे कट ऑफ देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट ओबीसी के काफी ठीक ठाक देखने के लिए मिल रहे हैं, जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट कम है, जबकि यहाँ पे कंपैरेटिवली लगातार ओबीसी के कैंडिडेट बढ़ रहे हैं। तो लगभग दोनों तीनों की जो कट ऑफ है लगभग सेम रहेगी, एक दो नंबर का अप डाउन हो सकता है, वो चीजें डिपेंड करेंगी। बाकी का अगर हम इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बड़े एससी की कट ऑफ के समथिंग के यहाँ पे एससी की कट ऑफ कितनी हो सकती है, तो 112 से लेके 115 के बीच में यहाँ पे एससी की कट ऑफ, और अगर एसटी की कट ऑफ की तरफ चले तो 105 से लेके 108 तक यहाँ पे आपकी कट ऑफ हो सकती है एसटी कैटेगरी। तो ये कट ऑफ आप सभी की अगर है और विद नॉर्मलाइजेशन तो आपका सिलेक्शन में भी हो सकता है, और डिपेंड करता है, आप सभी को पता ही है कि नंबर ऑफ एप्लीकेंट कितने थे, नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने उन्होंने एग्जाम दिया, वो सबसे बड़ा फैक्टर है, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेंट तो पता ही है, लेकिन ये नहीं पता कि कितने कैंडिडेट एग्जाम में अपीयर हुए हैं, उसका एक लमसम डाटा है, उसके अलावा एग्जैक्ट अभी नहीं पता है। इसके अलावा यहाँ पे जो मैंने आपको कट ऑफ बताई है तो प्लस माइनस थ्री आप इसमें कर सकते हैं, इससे ऊपर भी आपकी थोड़ी बहुत कट ऑफ जा सकती है। और सबसे बड़ा रीजन है कि इस बार आपकी वैकेंसी केवल पंद्रह सौ अट्ठावन वैकेंसी है। अगर आपकी नंबर ऑफ वैकेंसी इंक्रीज होंगी तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। बाकी का 2022 की जब आपकी कट ऑफ आएगी तो आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, आप सभी को समझ में आ जाएगा कि कौन से स्टेट की कितनी कट ऑफ जा सकती है। बाकी का हवलदार तो एक तरह से आईना दिखा ही चुका है, और बाकी का इसके अलावा कुछ भी अपडेट होगा तो आप सभी को रेगुलर बता दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये कट ऑफ सीधी सी समझ में आई होगी कि किस हिसाब से आप सभी को ये सारी चीजें बताई गई हैं। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।